आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx, और यहाँ दिया हुआ सेवन का power x plus forty nine का power x plus three hundred forty three का power x equal to one hundred fifty five. तो हमें यहाँ पर एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। मैं पेज को ऊपर करती हूँ, ठीक है। यहाँ पर मेरा क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेवन का पावर एक्स प्लस फोर्टी नाइन का power x plus three hundred forty three का power x equal to one hundred fifty five, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत ईजी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ सेवन है बेस, यहाँ पे बेस फोर्टी नाइन है और यहाँ पर बेस थ्री हंड्रेड फोर्टी थ्री है। तो ये तीनों नंबर सेवन के मल्टीपल्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा हुआ है, सेवन का पावर एक्स प्लस यहाँ पर ये जो फोर्टी नाइन है ना, तो यहाँ पर हम फोर्टी नाइन को सेवन का स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि सेवन को दो बार इंटू करेंगे तो क्या आएगा फोर्टी नाइन। तो इस फोर्टी नाइन की जगह क्या लिखेंगे, सेवन का स्क्वायर, और यहाँ पर ये पावर क्या लगा हुआ है एक्स, तो यहाँ पर ब्रैकेट लगा के पावर एक्स लगा देंगे। प्लस यहाँ पर ये जो थ्री फोर्टी थ्री है ना, तो ये थ्री फोर्टी थ्री जो ये है सेवन का पावर क्यूब के बराबर। यहाँ पर आप सेवन को तीन बार इंटू करेंगे तो यहाँ पे थ्री फोर्टी थ्री आएगा। तो इस थ्री फोर्टी थ्री की जगह हम क्या लिखेंगे, सेवन का पावर थ्री। अब यहाँ पे ये पावर एक्स लगा है तो होल ब्रैकेट लगा के पावर एक्स लगा देंगे, इक्वल टू ये क्या है हमारा वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव, ठीक है। अब हमारा देखिए यहाँ पर इसमें और इसमें हमारा पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला लगेगा, क्या लगेगा कि अगर x का पावर m है और होल ब्रैकेट पावर n है तो ये बराबर होता है x। अब ये जो पावर n जो बाहर है वो x के साथ लग जाएगा और ये जो m है वो बाहर लग जाएगा ब्रैकेट के। तो इसमें, इसमें और इसमें ये वाला फॉर्मूला यूज होगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। ये क्या सेवन का पावर x plus ये क्या हमारा बेस सेवन है। अब यहाँ पर ये जो टू है ना, ये, ये जो x है ये, ये इसके साथ लग जाएगा सेवन के साथ होल ब्रैकेट, और ये पावर टू है जो ये ब्रैकेट के बाहर लग जाएगा, ठीक है। प्लस यहाँ पर भी देखिए बेस हमारा सेवन है, उसके बाद ये जो पावर x है इसके साथ लग जाएगा और ये जो थ्री है होल ब्रैकेट लगा के पावर थ्री बाहर लग जाएगा, ठीक है, इक्वल टू one hundred fifty five, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। अब हम पेज ऊपर करते हैं। अब इसके आगे देखिए हमें यहाँ पर क्या करना है। आप इस इक्वेशन में देख सकते हैं कि सेवन का पावर एक्स यहाँ पर भी है, इसमें भी है और यहाँ पर भी है। तो हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को इजी बनाने के लिए इसको हम लेट ए मान लेते हैं। लेट के ए क्या मान लेते हैं, सेवन का पावर एक्स। तो इस सेवन के पावर एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे, ए, इसकी जगह ए लिख दिया, प्लस इसकी जगह भी हम क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे पावर टू लगा है तो पावर टू लगाइए, फिर ये क्या है प्लस, उसके बाद यहाँ पर भी देखिए सेवन का पावर एक्स, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, और यहाँ पे पावर क्या है थ्री है, तो यहाँ थ्री लगा देंगे, इक्वल टू one hundred fifty five, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ए है, ये ए स्क्वायर है, ये ए क्यूब है, तो यहाँ पर ए का हाईएस्ट पावर क्या है थ्री, तो यहाँ पर हाईएस्ट पावर जो है मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो पावर है वो लिखेंगे ए क्यूब, ए क्यूब के बाद हम क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर लिखेंगे, उसके बाद लास्ट में हम ए लिखेंगे, ठीक है। अच्छा, इसका साइन क्या है, प्लस है, इसको हम इधर शिफ्ट कर देंगे एलएचएस में, तो ये माइनस वन फिफ्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है, इक्वल टू जीरो। ये आपको समझ में आया। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, हम यहाँ पर ये जो वन फिफ्टी फाइव है ना, इस वन फिफ्टी फाइव को हम दूसरे तरीके से कैसे लिख सकते हैं। वन फिफ्टी फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव का पावर क्यूब प्लस फाइव का पावर टू प्लस फाइव, ठीक है। इस, इसको देखिए फाइव का पावर क्यूब क्या हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस और ये क्या हो जाएगा फाइव, तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी फाइव प्लस और ट्वेंटी फाइव और फाइव क्या हो जाएगा थर्टी, और ये दोनों जोड़ेंगे तो आपका वन फिफ्टी फाइव आएगा। तो कहने का मतलब ये है कि हम यहाँ पर वन फिफ्टी फाइव को फाइव का पावर थ्री प्लस फाइव का पावर टू प्लस फाइव इसके बराबर लिखेंगे। तो देखिए ये क्या हमारा ए क्यूब प्लस ये क्या है ए स्क्वायर है प्लस ए है, फिर ये क्या है माइनस लगाइए। अब उसके बाद इसके जगह आप ये लिखेंगे, ब्रैकेट लगाइए फाइव का पावर थ्री प्लस फाइव का power two plus five equal to zero, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे A cube plus A square plus A, अब हम ये ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस है तो minus five cube minus five का पावर टू माइनस फाइव, ये सारा साइन क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा, इक्वल टू क्या है जीरो है, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो पावर थ्री वाला है, पावर थ्री वाला कौन सा है, ये ए क्यूब है और ये फाइव क्यूब है, इनको एक साथ कीजिए, A cube minus five cube, इनको एक साथ कर दिया। उसके बाद ए स्क्वायर देखिए ये है और ये है, इनको एक साथ कीजिए, तो इसका साइन क्या है प्लस ए स्क्वायर, और ये क्या है इसका साइन क्या है माइनस है, माइनस फाइव स्क्वायर, इसको फाइव का स्क्वायर, ठीक है, ब्रैकेट में अब बच क्या रहा हमारा, ये प्लस ए बच रहा है, ये माइनस फाइव, इसको लास्ट में लिखिए और इसमें ब्रैकेट लगा दीजिए इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसमें हमारा फॉर्मूला लगेगा, कौन सा रहेगा formula, A cube minus B cube का, जो कि होता है ए माइनस बी और A square plus A B plus B square. तो ये वाला फॉर्मूला जो है इसमें यूज होगा। तो चलिए हम यूज करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा हमारा A cube minus B cube या A cube minus A cube minus five का पावर क्यूब, तो ये देखिए ए माइनस बी यानी कि ए माइनस फाइव, फिर उसके बाद क्या है ए स्क्वायर, तो ए, ए स्क्वायर हो जाएगा plus A B five A हो जाएगा, फिर बी स्क्वायर यानी कि फाइव का स्क्वायर फाइव फाइव चार ट्वेंटी फाइव, ठीक है। फिर ये क्या है प्लस, तो यहाँ प्लस लगाइए। अब इसमें फॉर्मूला कौन सा लगेगा A square minus B square का, जो कि होता है ए माइनस बी ब्रैकेट में ए प्लस बी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा ए माइनस फाइव और ब्रैकेट में ए प्लस फाइव, ठीक है। फिर क्या है प्लस, फिर ये क्या है ए माइनस फाइव है, ठीक है। तो इस ए माइनस फाइव के साथ हम वन तो इंटू कर ही सकते हैं, वन इंटू करने से कोई चेंज तो होगा नहीं, ठीक है। तो जस्ट इसमें हमने वन इंटू कर दिया। ये इतना आपको समझ में आया। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि इसके जगह मैंने ये लिखा है और इसके जगह मैंने ये लिखा है और ये ए माइनस फाइव है, इसमें मैंने वन इंटू कर दिया, वो यहाँ लिखा है। ये आपको समझ में आया। अब यहाँ पर देखिए इन तीनों टर्म में आप देखेंगे ए माइनस फाइव यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, तो हम यहाँ पर इसको कॉमन निकाल लेंगे। तो ब्रैकेट में क्या बचेगा हमारा, ये बचेगा A square plus five A plus twenty five, फिर क्या है ये प्लस है, प्लस लगाइए, ये तो बाहर चला गया, बच क्या रहा है हमारा ए प्लस फाइव बच रहा है, फिर ये क्या प्लस है, प्लस लगाइए, ये तो बाहर चला गया, बच क्या रहा है हमारा वन बच रहा है, bracket close equal to zero. ये आपको समझ में आया, पेज ऊपर करते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये हमारा क्या है, ए माइनस फाइव, ठीक है, ये ब्रैकेट लगाइए, ये क्या हमारा ए स्क्वायर है, लिखिए। अच्छा फाइव ए और ये a, five a plus a क्या हो जाएगा हमारा, ये सिक्स ए हो जाएगा, और ये ट्वेंटी फाइव और ये five plus one, five plus one six और ट्वेंटी फाइव और सिक्स थर्टी वन हो जाएगा, bracket close equal to zero. अब इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है, इसका मतलब ए माइनस फाइव ये जीरो के बराबर होगा या a square plus six a plus thirty one ये जीरो के बराबर होगा। तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू क्या मिली, ये माइनस फाइव इधर शिफ्ट हो जाएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा। तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू क्या मिली, ए की वैल्यू हमें फाइव मिली, बाकी दो वैल्यू हमें यहाँ से मिलेगी। और ये हमारा क्या है, यहाँ देखिए पावर टू है, तो ये क्या है, क्वाड्रेटिक है इक्वेशन, ये हमारा क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो चलिए इसको हम बाई क्वाड्रेटिक फार्मूला से डायरेक्ट हम इसकी ए की वैल्यू निकालते हैं। तो बाई क्वाड्रेटिक फार्मूला ए की वैल्यू कैसे निकालेंगे, minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये ए स्क्वायर है, इसके साथ क्या कोफिशिएंट इंटू है वन, तो ये जो वन है ये हमारा ए का वैल्यू है, ये जो सिक्स है ये बी का वैल्यू है, और ये थर्टी वन जो है ये सी का वैल्यू है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले हमें ए की वैल्यू क्या मिली, ए की वैल्यू मिली वन, बी की वैल्यू मिली हमें सिक्स और सी की वैल्यू हमें मिली थर्टी वन। तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर ये ए की वैल्यू ये फाइंड करने से पहले हम यहाँ पर क्या निकालेंगे, डी निकालेंगे। डी क्या होता है, b square minus four a c. तो पहले ये हम निकाल लेते हैं डी, इसको क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे डी निकाल लेते हैं। डी अगर हमारा लेस देन जीरो रहा या greater than equal to zero रहा तभी हमें पता चलेगा कि कोई सॉल्यूशन निकलेगा कि नहीं, वो हमें डी की वैल्यू से पता चलेगा। तो सबसे पहले हम डी निकालते हैं। डी क्या है, डी इक्वल टू ये क्या है, बी, बी की वैल्यू क्या है सिक्स। अब यहाँ पे स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगा, ये माइनस ये क्या है फोर, ये क्या है ए, ए की वैल्यू क्या है हमारी वन, इंटू सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू हमारी थर्टी वन है। तो ये हो जाएगा डी इक्वल टू सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स हो जाएगा, माइनस ये क्या हो जाएगा फोर वन जा फोर, फोर जा ट्वेल्व, ठीक है। तो देखिए प्लस माइनस माइनस इसमें थर्टी सिक्स माइनस कीजिए तो चौदह में से छः गया क्या बचा आठ बचा, यहाँ बचा ग्यारह में से तीन गया आठ, और क्योंकि ये बड़ा है वन ट्वेंटी फोर तो यहाँ निगेटिव साइन, तो आप ये देख सकते हैं जीरो से कम है। तो यहाँ पर जो हमारा डी है, अगर डी जो है लेस देन जीरो होता है तो no solution, no solution, solution नहीं निकलता। इसका मतलब ये है कि जो हमारा ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आया है, ये ए, ये ए, ए क्या है हमारा, ये है ना quadratic equation a square plus six a plus thirty one, ये जो है ये हमारा नो सॉल्यूशन देगा, ये वैलिड नहीं है। तो हमारा जो ए का वैल्यू है वो केवल फाइव है। तो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आई है, फाइव आई है, ठीक है। तो हमने ए क्या माना था, हमने ए माना क्या था, हमें तो एक्स की वैल्यू चाहिए ना, तो हमने शुरू में लेट ए क्या माना था, let a equal to seven का पावर एक्स, तो ए की वैल्यू कितनी आई है फाइव, तो यहाँ फाइव रखिए, फाइव इक्वल टू सेवन का पावर एक्स और सेवन का power x equal to five, इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए। हमें एक्स की वैल्यू चाहिए तो हम यहाँ पर क्या लेंगे, taking log on both side. तो दोनों साइड हम लॉग लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, लॉग सेवन का power x equal to log five, दोनों साइड हम लॉग लगा देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये आया हमारे पास। अब यहाँ पर आपका लॉग का कुछ फॉर्मूला लगेगा, कौन सा लगेगा कि अगर लॉग है और यहाँ पर ए का पावर x है तो ये बराबर होता है x log a, यानी कि ये जो x है ना ये इधर शिफ्ट हो जाता है। तो यह क्या है, लॉग सेवन का पावर x, तो ये x यहाँ आ जाएगा, x log seven equal to log five. तो हमें x की वैल्यू चाहिए, यहाँ पर लॉग सेवन क्या है, इनटू में है, तो x की वैल्यू क्या होगी, लॉग फाइव, और ये लॉग सेवन इधर जाएगा तो ये इसके डिवाइड में चला जाएगा। तो हमारे पास ये x की वैल्यू आई है, यही इसका सॉल्यूशन है। उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ।